Hello guys and welcome to another video. So Buckingham Palace के बारे में आपको मालूम होगा, काफ़ी वर्ल्ड वाइड फेमस जगह है। यहाँ पे uh, जगह नहीं पैलेस है uh, लंदन में, और uh, रानी का महल जिसको कई लोग बोलते हैं।
रानी का महल।
लेकिन एक uh, कई लोगों को ये डाउट है, डाउट नहीं है, कंफ्यूजन है कि लोगों को लगता है कि वो जो पैलेस है वो रॉयल फैमिलीज़ का घर है, लेकिन वो ऐसा नहीं है। वो रॉयल फैमिलीज़ का, जैसे कि राजा राजा रानी का वो घर नहीं है, वो उनका काम करने की जगह है, यानी कि उनका वर्क पैलेस। तो आ, घर उनका काम करने का जगह जो है वो इतनी बड़ी है, तो उनका घर कितना बड़ा होगा, है ना। मतलब वो लिटरली एक किला है बकिंघम पैलेस। तो बकिंघम पैलेस तो खैर थोड़ा बहुत हर किसी ने देखा ही होगा, लेकिन घर जहाँ पे राजा रानी रहते हैं वो आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं। उसका नाम है windsor castle. तो हम भाई शुरू जर्नी हमने शुरू कर दी है, जल्दी पहुंच जाएंगे वहाँ पे, और पहुंचने के बाद दिखाते हैं आपको राजा रानी का महल जहाँ पे वो रहते हैं।
बट ऐसा बोलते हैं कि उसके मोस्ट ऑफ पार्ट जो अंदर जहाँ पे लग्जरियस चीज़ें रखी है थोड़ी सी, वहाँ पे शूट नहीं करने देते।
हम्म
तो let's see कितना कर पाते हैं कितना नहीं।
Will see. तो भाई पहुंच गए हैं windsor castle. ये सामने कैसल है और ये इसका the royal the royal station. अब जाते हैं अंदर और एंट्री लेते हैं। और ये है इसका फ्रंट व्यू।
उनको कुत्ता कर
वैसे ये वाली इनकी एक मेन एंट्रेंस है,
देख अगली सीट पे बैठा है।
हाँ, लेकिन विजिटर्स के लिए अलग गेट है एंट्री का। I think उसके लिए लाइन वगैरह लगेगी, तो यहाँ से जाएंगे हम लोग। तो भाई एंट्री हो गई है कैसल में। और सिक्योरिटी, मतलब क्या सिक्योरिटी बताऊं, जैसे टोटल एयरपोर्ट पे पुलिस वाले खड़े रहते हैं ना गन्स के साथ, और आपको सारा सामान अलग से निकालना पड़ेगा स्कैनर में से निकालने के लिए। और एक्सपेक्टेड भी है, अगर आप किसी देश के राजा रानी के घर जा रहे हो तो भाई इतनी सिक्योरिटी तो बनती है ना।
अब राजा रानी के घर तो ऐसे बोलो तो खाने पे बुलाया उन्होंने।
हाँ, मैं खाने पे ठीक है, चलो मान लेंगे, हम सोच लेंगे हमें खाने पे बुलाया, ठीक है। एंट्री हो गई है और ये है हमारे पीछे कैसल।
तो जैसे कि पहले बताया था कि सारी जगह पे तो शूटिंग करने के लिए नहीं मिलेगा, मतलब हम फोटोज़ या वीडियोज़ नहीं बना सकते, लेकिन जिस जिस एरिया में हमें शूट करने के लिए अलाउड होगा वहाँ पे हम शूट करके दिखाएंगे। और कैसल में एंट्री करते ही सबसे पहले ये हमारे सामने सेंट जॉर्ज गेट, लेकिन ये बंद है, यहाँ से विजिटर्स वगैरह नहीं जा सकते। विजिटर्स वगैरह के लिए दूसरा वे है जाने के लिए, लेकिन अंदर से कितना बड़ा है।
थर्टीन सेवेंटी सेवन
हम्म भाई यहाँ से व्यू बिल्कुल एक नंबर का है। ये है यहाँ से, ये तो windsor टाउन, और उधर शायद कोई एक नदी वगैरह भी हमें दिखी थी।
स्कूल जैसा सा लग रहा है इधर ये।
यहाँ पे कितनी बड़ी तोप रखी हुई है। हम्म लेक वगैरह है शायद उधर कोई। हाँ वो रही, बोटिंग वगैरह भी हो रही है, पार्क है अच्छा बड़ा बराबर में ही। तो राजा रानी की अगर बात करें तो भाई अभी तो अब यूके में राजा हैं किंग चार्ल्स the third. रानी पिछले साल एक्सपायर हो गई थी, अभी कुछ दिन पहले, दो तीन दिन पहले ही उनकी फर्स्ट डेथ, हाँ एट सितंबर को उनकी फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी थी।
एट सितंबर। बट I guess वो जो रानी थी ना एलिजाबेथ, वो सबसे लंबे टाइम तक उसने राज किया है। वो नाइनटीन फिफ्टी टू से लेके टू थाउजेंड ट्वेंटी टू तक।
हम्म हम्म
और जो अभी किंग चार्ल्स है ना, वो भी सेवेंटीज़ में I guess, seventy seven I guess, ओल्ड है।
हाँ, मतलब काफ़ी ओल्ड है। हम्म लेकिन इस वाली royalfamily को, मतलब यूके की जो राजा रानी है ये, इनको सबसे वर्ल्ड वाइड सबसे ज़्यादा फेमस मानते हैं। वो इसलिए क्योंकि हाँ, एक तो ये बहुत पुराने हैं, मतलब काफ़ी टाइम से रूल वगैरह कर रहे हैं।
बहुत पुरानी है ये। ये कुछ शायद I guess दसवीं सदी से है कुछ, है ना?
हम्म और सिर्फ ये यूके के ही मतलब राजा रानी नहीं है, यूके से अलावा भी I think तेरह या बारह कुछ ऐसी कंट्रीज़ हैं जिनमें कि यूके के राजा रानी का रूल वगैरह चलता है।
ओ
जैसे कि उनमें से काफ़ी फेमस तो जैसे कनाडा हो गया, कनाडा में यूके के राजा का आ, सबसे ज़्यादा मेन वो है, रोल है। और उसके बाद ऑस्ट्रेलिया हुआ, न्यूजीलैंड हुआ, तो मेन कंट्रीज़ तो ये हुई। बाकी छोटी मोटी और भी कंट्रीज़ हैं जिनमें कि राजा रानी का यह वाला एक तरीके से बोलते हैं ना, शासन होता है, तो वो है।
तो किले के अंदर तो शूट करना अलाउड नहीं था, लेकिन हमने मेन जितनी भी जगह थी किले के अंदर वहाँ पे पिक्चर्स डाल के आपको दिखाने की कोशिश की है और आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि अंदर से ये कितना शानदार और खूबसूरत होगा।
और जो ये सामने सबसे ऊपर वाला जो पार्ट है बिल्डिंग का, the castle का, वो था रानी का कमरा जहाँ पे रानी रहा करती थी। अब तो खाली होगा रानी के मरने के बाद। तो अभी आए हैं बाहर निकल के किले के, मतलब जो कैसल का जो मेन पोर्शन था अंदर का, जैसे किंग का बेडरूम हुआ और उनका डाइनिंग रूम वगैरह, वो सब देख के आए हैं। वहाँ पे तो फोटोग्राफी वगैरह वीडियो अलाउड नहीं था, तो वहाँ पे शूट नहीं कर पाए। और अभी हम कैसल के बिल्कुल बीचों बीच, जहाँ पे बिल्कुल एक प्लेन ग्राउंड है, और वो मेरे जस्ट पीछे बिल्कुल वो जो, यहाँ से तो अभी जूम नहीं कर सकता मैं, लेकिन वो जो ऊपर वाला है ना यहाँ पे, ये ये था रानी का रूम जो भी पहले भी मैंने आपको दिखाया था। तो अभी देखते हैं बाकी का हिस्सा कवर करके देखते हैं। और क्योंकि किला बहुत बड़ा है यार, अगर किले के बारे में बात करूँ हाँ तो भाई इसमें ये तेरह तेरह थर्टीन एकड़ में बना हुआ किला है, इतना बड़ा है ये। और इसके अंदर कम से कम एक हज़ार रूम है।
एक हज़ार से भी ज़्यादा, लेकिन हाँ काउंटेड जो है वो एक हज़ार रूम है, क्योंकि इस किले के अंदर जितने भी जैसे कि काम वगैरह करता है ना स्टाफ, तो वो यहीं पे रहता है। तो उनके सबके अलग अलग बेडरूम मिला के, राजा रानी और सबका मिला के यहाँ पे टोटल एक हज़ार रूम है। और जो अभी हम अंदर देख के आए उन रूम्स में जो टोटल घड़ियाँ वगैरह है ना, वो है टोटल साढ़े चार सौ के आसपास रॉयल घड़ियाँ। हाँ सुंदर तो है बहुत यार किला, अगर मतलब सुंदर तो यार बनता भी है, राजा रानी का घर है। तो एक पोर्शन पूरा कंप्लीट हो गया यहाँ का, अभी अब दूसरे पोर्शन में जा रहे हैं देखने के लिए। यहाँ पे मतलब एक कैसल के अंदर ही यहाँ पे राजा रानी का खुद का अपना चैपल है, जिसको कैथीड्रल वगैरह बोलते हैं, चर्च एक तरीके से, जिसमें कि जितनी भी रॉयल सेरेमनीज वगैरह होती हैं, जैसे अभी लास्ट टाइम जैसे रानी मरी थी तो उसका जो जितना भी कुछ रॉयल फंक्शन वगैरह कुछ हुआ था वो इसी चैपल में हुआ था। और उससे पहले जब आ, रानी के बेटे की शादी हुई थी, क्या नाम है उसका, प्रिंस, शायद प्रिंस करके कुछ उसका नाम है, तो उसकी जो शादी हुई थी वो भी यहाँ इनके खुद के चैपल वगैरह में हुई थी। तो अभी वहाँ पे जा रहे हैं देखने के लिए।
मौसम बड़ा मस्त हो गया ना।
आज मौसम बहुत अच्छा है यार, हाँ हवा चल रही है, बिल्कुल धूप नहीं है। और पिछले दो तीन दिन से तो इतनी गर्मी हो रही थी कि बत्तीस तैंतीस डिग्री तक यहाँ पे टेम्परेचर जा रहा था, अच्छे से घूम भी नहीं पा रहे थे। लेकिन आज लकीली क्योंकि ओपन में घूमना हो रहा है यहाँ पे ज़्यादातर, तो धूप वगैरह नहीं है और बहुत बढ़िया मौसम हो रहा है। हवा दिख रहे होंगे अंग्रेजों के बाल उड़ते हुए।
और वो बत्तीस और वो बत्तीस डिग्री टेम्परेचर भी ऐसा लग रहा था कि जैसे इंडिया में चालीस बयालीस टेम्परेचर होता है।
हम्म ये है भाई इनका राजा रानी का खुद का इनका चैपल, जहाँ पे इनकी मतलब खुद प्रेयर वगैरह करते हैं और जितनी भी सेरेमनीज वगैरह होती है वो इनके अंदर ही होती हैं। लेकिन एंट्री पे लिखा हुआ है कि फोटोग्राफी या फिर वीडियो वगैरह अलाउड नहीं है। तो बट हाँ देखो ये बाहर से कितना शानदार दिखता है। इनका जो स्टोन का आर्किटेक्चर है ना यूरोप का, मतलब बहुत ही गजब का। डिटेल्स वगैरह इतनी ज़्यादा होती है ना कि मतलब छोटी से छोटी चीज़ आपको बहुत ही क्लियर दिखाई देगी, शानदार एकदम। तो भाई अभी चैपल से बाहर निकल के आ रहे हैं और चैपल के बारे में बताऊं तो ऐसा बोलते हैं कि यूके में जितने भी चैपल है ना, ये उनमें से सबसे सुंदर है। और ये हमने चीज़ यहाँ पे आने से पहले सुनी भी थी, पढ़ी भी थी, लेकिन अभी चैपल जब देख के निकले हैं ना, मतलब लग रहा है कि हाँ हो सकता है ऐसा। इतना सुंदर चैपल है ना अंदर से। मतलब हम लोग जैसे क्रिश्चियन रिलीजन से नहीं है तो हम लोगों को उतनी नॉलेज नहीं होगी हर उस चीज़ की जो अंदर है, लेकिन देखने में कि अगर बात करें कि देखने में जितना सुंदर ये था वाकई। और जैसे कि हाँ मैंने पहले बताया था कि भाई सेरेमनीज़ वगैरह सब इसी चैपल में होती हैं रॉयल फैमिलीज़ की, लेकिन रॉयल फैमिलीज़ में से जब भी किसी की जैसे कोई डेथ वगैरह होती है तो उसको यहीं पे इसी के अंदर यहाँ पे दफनाते हैं। और अभी जैसे रिसेंटली अभी मैंने बताया था कि क्वीन एलिजाबेथ जो थी वो एक्सपायर हुई थी रिसेंटली, एक साल हुआ है। आ, उनकी भी जो मतलब ब्यूरियल साइट है, कब्र वगैरह है, वो भी इसी के अंदर थी। तो यहाँ पे अंदर जैसे जि, जि, जैसे राजा रानी जो भी पुराने एक्सपायर हुए हैं ना, उनको एक साथ ही दफनाते हैं। तो राज जो क्वीन एलिजाबेथ थी उसकी भी जो ब्यूरियल कब्र वगैरह बोलो, वो उसके हस्बैंड के किंग जॉर्ज के साथ ही थी वो अंदर।
किंग जॉर्ज के
और अभी आ गए हैं the famous
royal guard.
royal guard के पास, ये पकड़ना। और ये रहे भाई साहब जी बिल्कुल हमारे सब पीछे। ये मतलब बहुत फेमस है ये रॉयल आर्मी भी वगैरह ना। बकिंघम पैलेस में अगर आप देख लो, वहाँ पे इनकी मतलब पूरी आर्मी टाइप की रहती है और लोग आते हैं दूर दूर से देखने के लिए। और ऐसा बोलते हैं कि इनके पास जाके बिल्कुल खड़े हो जाओ और वीडियो बनाओ, फोटो करो, कुछ भी करो, ये लोग मूव नहीं होते बिल्कुल भी, एज ए स्टिल बिल्कुल खड़े रहेंगे। लेकिन हाँ कभी कभी होता है कि मतलब जो लोग मतलब जैसे होता है ना गलत फ़ायदा उठाते हैं, बिल्कुल बिल्कुल पास जाके टेस्ट करते हैं कि भाई ये हिलते हैं नहीं हिलते हैं, तो उस टाइम पे ये लोग हिल भी जाते हैं, चिल्ला देते हैं एकदम कि पास नहीं आना, दूर चले जाओ एंड ऑल। लेकिन हाँ ये जब से हम देख रहे हैं तब से बिल्कुल ऐसा शांति खड़ा है।
ये royalguard.
एक बहुत ही फेमस रोड है और वो रोड कैसल के जो एक अलग डायरेक्शन के जो गेट है उसके जस्ट सामने है। तो पीछे तो है वो हमारा कैसल का गेट और पीछे कैसल है और उसके जस्ट सामने ये है वो रोड। बिल्कुल बीच में जाके दिखाता हूँ आपको। ये तो ये बीच में रोड है बिल्कुल, और दोनों तरफ घास वगैरह और पेड़ लगे हुए हैं। तो इसको बोलते हैं the long walk. और the long walk इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये पूरी two point six something miles है, यानी कि चार साढ़े चार किलोमीटर। और मतलब जहाँ तक देखो वहाँ तक आप पूरा सिर्फ आपको रोड ही दिखेगा ये। I think इसीलिए इसको the long walk बोलते हैं। एक साल पहले रानी की डेथ हुई थी और जो उसकी बॉडी वगैरह लेके आए थे तो वो इसी लॉन्ग वॉक से लेके आए थे। जितने भी royalguard वगैरह थे वो सब लाइन में, ये पूरी की पूरी रोड आ, भरी भी थी उस टाइम पे लोगों से।
बेसिकली यहाँ पे कोई व्हीकल अलाउड नहीं है। जो रॉयल लोग लोग आते हैं, मतलब राजा रानी या कोई उनके घराने से आता है, तो उन्हीं की गाड़ी आ सकती है बस यहाँ से। यहाँ पे हम कोई पब्लिक व्हीकल अलाउड नहीं है।
You can only walk. अगर आपके घुटने इतने मजबूत हैं कि आप चार साढ़े चार किलोमीटर ऐसे लंबे जा सको और फिर वापस आ सको तो ज़रूर।
बढ़िया पिकनिक स्पॉट बहुत अच्छा है ना, यहाँ पे पेड़ की छाया में बैठो थोड़ी बहुत देर एंजॉय करो यार।
हम्म असल का tour तो हो गया पूरा। ये पीछे है चैपल और यहाँ से हम निकल के आए थे। तो वीडियो भी पूरी।
अब एक छोटा सा मैसेज मम्मी पापा के लिए, ये हमारी बकेट लिस्ट में है, तो मम्मी पापा जब भी आएंगे तो हम उनको यहाँ ज़रूर लेके आएंगे। <laughs>
चलो जी, अभी भूख लगी, अब अंदर जाके बाद थोड़ा बहुत खाना पीना खाएंगे। लेकिन हाँ, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना, कमेंट करना, और you will see you in the next video. Bye bye.
Bye bye.